नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। यहां आप सभी के साथ बात करने वाला हूं रिजल्ट्स के बारे में, स्पेशली Reliance इंडस्ट्रीज के नंबर्स के बारे में और बाकी की बहुत सारी कंपनियों ने भी अपने रिजल्ट्स पेश करे हैं उनके बारे में। कल कौन सी कंपनी के रिजल्ट्स आने वाले हैं और FII Dii का डेटा क्या कह रहा है, दो दिन की बड़ी बिकवाली के बाद क्या FII रुके हैं बेचना या फिर आज फिर से बेचा है, देखने वाली बात होगी। DIIs कंटिन्यू ले ही रहे हैं, बट हाँ उतना नहीं ले पा रहे हैं जितना FIIs बेच रहे हैं। <clears throat> बट रिटेल इन्वेस्टर्स के पास पैसा है भैया, वो पैसा लगा रहा है तो बाजार को गिरने नहीं दे रहा है। एंड लास्टली बात करेंगे ग्लोबल मार्केट से क्या संकेत आ रहे हैं और कल भारतीय बाजार कैसा रह सकता है। जी हाँ, कल शनिवार जरूर है लेकिन मार्केट ओपन है और अब तक हमारे व्यूअर्स को तो डेफिनेटली पता चल ही गया है क्योंकि मैं बीते दो दिनों में दो वीडियोस बना चुका हूं, एक कल और एक आज। और मैंने जिस दिन ये अनाउंसमेंट हुई थी थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2023 को, उस दिन भी आपके साथ वीडियो शेयर करी थी। और मैंने आज जब वीडियो बनाई आपके लिए तो मैंने आपसे ये भी कहा था कि जितने भी सवाल हैं इस दिन, मतलब कल Saturday जो मार्केट ओपन है उसको लेकर आप बेझिझक पूछिए, सारे कमेंट्स पढ़ूंगा इस वीडियो पे मैं और आपका रिप्लाई जरूर दूंगा अपने दिन की आखिरी वीडियो में। तो जब मैं कमेंट्स पढ़ रहा था तो मेरे को कुछ खास ऐसे कमेंट मिले नहीं जो आपको मतलब जानने हो, बस एक ही चीज, एक दो इंपॉर्टेंट चीजें लगी मेरे को जो मेरे को लगता है शेयर करनी चाहिए। पहली तो ये थी कि ये जो पांच परसेंट का सर्किट है वो दोनों ट्रेडिंग सेशंस में अलग-अलग होगा क्या? तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लिटरली मैं आपको बताऊं तो ट्रेडिंग दिन एक ही माना जाएगा। मान के चलो कंपनी ए का शेयर सौ रुपए पे एक सौ पांच हो गया, सर्किट लग गया पहले सेशन में। अब वो जब <clears throat> दोबारा से साढ़े ग्यारह बजे बाजार ओपन होगा तो उस बीच में क्या है कि ग्यारह पंद्रह पे प्री ओपनिंग होगी तो वो दोबारा फ्लक्चुएट करेगा। ग्यारह तेईस पे प्राइस सेटल हो जाएगा और ग्यारह तीस पे वो अगर एक सौ पांच है तो एक सौ पांच पे ही फिर खुल जाएगा, उसके ऊपर पांच परसेंट नहीं जाएगा, वो पांच परसेंट डे मतलब सिंगल डे माना जाएगा। ऐसा नहीं है वो दो ट्रेडिंग सेशन है तो दो अलग अलग दिन है, दिन सेम है, वो दोबारा आपके लिए सेटल होगा और फिर ट्रेड करेगा। दूसरा सवाल ये था कि भाई दोनों समय क्या गैप अप गैप डाउन होगा? बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है। जैसे हमारा बाजार आज बंद हुआ, कल गैप अप या गैप डाउन होता है, फिर कल बंद होगा तो फिर परसों। इसी तरीके से जब दस दस बजे बाजार बंद हो जाएगा तो जब साढ़े ग्यारह दोबारा खुलेगा तो गैप अप या गैप डाउन होगा। इसका जवाब भी सेम पिछले क्वेश्चन की तरह ही है कि आपका प्री ओपनिंग विंडो में डिसाइड होगा मार्केट। मान के चलो निफ्टी, <coughs> पहले मैं अभी देख लूं लेवल्स निफ्टी के क्या है आज के, इक्कीस छह सौ बाईस पे क्लोज हुआ है। कल लेट्स अज्यूम नौ पंद्रह पे इक्कीस छह सौ पचास पे खुलता है और दस बजे इक्कीस सात सौ पे बंद हो जाता है। तो इक्कीस सात सौ पे बंद हुआ है ना, तो ग्यारह बज के पंद्रह मिनट पे प्री ओपनिंग जब शुरू होगी तो ग्यारह तेईस पे डिसाइड होगा इक्कीस सात सौ बीस पे खुल रहा है या फिर इक्कीस छह सौ अस्सी पे खुल रहा है। इसमें ऐसा नहीं है दोबारा से एक पॉइंट दो पॉइंट चालू होंगे, नहीं, वो कल अगर, अगर पहले सेशन में सत्तर पॉइंट ऊपर है तो दूसरे सेशन में सत्तर पॉइंट से ही शुरुआत होगी उसकी काउंटिंग की। होप आप लोगों को समझ में आ गए होंगे। बाकी ये सवाल बहुत इंटरेस्टिंग थे, बट ऐसा कुछ नहीं था कि इसमें आपकी ट्रेडिंग में कोई विघ्न पड़े या इन्वेस्टमेंट में, ठीक है जी। अब आ जाता हूं मैं नॉर्मल डिटेल्स पे। <clears throat> रिजल्ट सीजन सबसे पहले डिस्कस कर लूं तो बहुत सारी कंपनियों के नंबर्स आए हैं जिनमें सबसे बड़ा नाम Reliance इंडस्ट्रीज का है।
Vent, Tejas networks, Reliance, Sunteck realty, CESC, credit access Grameen, ये सारे मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ, पेटीएम वगैरह। Reliance के नंबर्स आपके साथ डिस्कस करूं तो अनुमान से बेटर दिख रहे हैं, देखो कहीं कहीं और कहीं कहीं अनुमान से थोड़े से नीचे भी दिख रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल मार्जिन्स अनुमान से बेटर है, अनुमान 16.4% का था, आए 17.83% पे बेटर है। कामकाजी मुनाफा देखो 40,900 का अनुमान था, 40,900 करोड़ का, और आया 40,666 करोड़ पे, अनुमान से खराब है। नेट प्रॉफिट 17,265 करोड़ का आया है और अनुमान 17,800 का था, तो खराब है। तो अनुमान से ना थोड़े से मतलब उतना कुछ खास आया नहीं है यार नंबर्स में। Let's see बाजार कैसे रिएक्ट करता है, मतलब नंबर्स ऐसे नहीं है कि तोड़फोड़ है। तो ये आपके लिए एक अपडेट थी। बाकी बहुत सारी ना इसमें, अ, अ, कंपनी ने गाइडेंस दी है, कंपनी ने आगे को लेकर बहुत कुछ बोला है। Like Reliance Industries executive says seeing more net additions of subscribers in Jio wireless from rural market. तो रूरल मार्केट से और ज़्यादा सब्सक्राइबर्स ये देख रहे हैं जियो वायरलेस में। Company approved appointment of Hayagriva Khetan as additional director designated as an independent director from first April. तो ये भी अनाउंसमेंट है। अच्छा, जी एंटरटेनमेंट का हिसाब किताब पता नहीं चल रहा है, ये कंटिन्यू बस, अ, क्लैरिफिकेशन ही देते रहते हैं कि भैया जो रूमर्स हैं उन पे, उन पे। एक बार फिर आज क्लैरिफिकेशन आया है। तो इसके स्टॉक को लेकर बहुत ही ज़्यादा चर्चाएं हो रही हैं, इसमें पूरी स्टडी करूंगा। एंड इस बार वीकेंड तो है नहीं, खैर केवल संडे है, तो संडे को आपके लिए एक डिटेल वीडियो लेके आऊंगा, कोशिश करूंगा। S G Finserv, Navkar Corp, Reliance Industry again क्या अनाउंसमेंट है सुन लेते हैं। Reliance Retail Ventures Business expanded its store network with 252 new store opening, taking the total store count at the end of quarter is 18,774 stores with an area of 72.9 million square feet. 18,774 total store हो चुके हैं अभी Reliance रिटेल के, और दो सौ बानवे इस क्वार्टर में नए ओपन करे हैं। प्रताप स्नैक की तरफ से अभी दो दिन पहले आपको याद होगा हल्दीराम इन्हें खरीदने की बात कर रहा था, तो स्टॉक का प्राइस 15-16% भागा था, कल ही की बात है आई थिंक। आज खबर है company clarifies on report Haldiram seeks to buy stake in company, company says company is not in negotiation. तो कंपनी कोई नेगोशिएशन में नहीं है, भाव के प्राइस के ऊपर नीचे करने के मूड में नहीं है, बिक रही है नहीं बिक रही है वो पता नहीं भैया। ये अपडेट थी जो मैंने आप सभी के साथ शेयर कर दिया है। Reliance ने अपने डेट वगैरह के लिए बहुत कुछ अपडेट दिया है, बट ओवरऑल जितनी इंपॉर्टेंट चीज़ थी मैंने शेयर कर दिया। अब आ जाता हूँ कल कहाँ कहाँ नंबर्स आने वाले हैं, तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो चलिए देख लेते हैं एक बार। ICICI bank, Kotak bank, Union bank, IDBI bank, IDFC first bank, Persistent, IREDA, JK cement, JNK bank, Can Fin Homes, Waaree renewables, के, Kewal Kiran clothing, Rossari biotech, Rajratan global, Tatva Chintan pharma, Seshasayee paper, Navkar corporation, sport king India, High energy batteries, Aarti surfactant, Mangalam industries, Vardhman acrylic acrylic sorry Suraj products and बाकी तो शायद छोटे हैं, सुप्रीम इंफ्रा, बाकी कोई बड़ा नाम दिख नहीं रहा है। तो ये कल आपके लिए रिजल्ट्स आने वाले हैं, इन स्टॉक्स पे डेफिनेटली रडार पे रखना और ध्यान में रहेंगे। एक बार FII Dii का डेटा अभी तक हमने इंटरेस्टिंगली शेयर नहीं करा है, तो पहले मैं FII Dii का डेटा बता देता हूँ, उसके बाद ग्लोबल मार्केट्स की बात करेंगे। FII Dii का डेटा देखें तो अभी क्या आता हुआ दिखा है वो मैं आप सभी के साथ शेयर करता हूँ। एक्चुअली में जी हाँ, एफ I बेच के गए हैं आज एक बार फिर से, बेचा है उन्होंने 3700 करोड़ का और डी I ने खरीदा है 2638 करोड़ का। तो आज भी एफ I बेच, बेच के गए हैं, बिकवाली के मूड में थे। ये फ्रेश अपडेट आ रही है जो कि अच्छी नहीं है। अब आ जाता हूँ ग्लोबल मार्केट्स पे, स्पेशली पहले अमेरिका का बाजार कवर कर लें तो यूएस हरे निशान में है, जहाँ पे Dow Jones 20 पॉइंट ऊपर है, नैस्डैक 40 पॉइंट, S and P 500 6 points और ग्लोबल मार्केट्स में आपका यूरोप फिटसी, फिटसी हरे निशान में है, डैक्स लाल निशान में, कैक आधे परसेंट नीचे है और एशिया पैसिफिक निकाई डेढ़ परसेंट ऊपर है, शंघाई आधे परसेंट ऊपर है, हैंगसेंग लगभग आधे परसेंट नीचे है, सॉरी शंघाई आधे परसेंट नीचे है और हैंगसेंग भी आधे परसेंट नीचे है। तो कुछ खास मूव नहीं है। कल भारतीय बाजार अपने दम पर ट्रेड करेंगे, FII Dii के डेटा के दम पर ट्रेड करेंगे और स्पेशली रिटेल इन्वेस्टर्स के दम पर ट्रेड करेंगे। तो ये मेरी तरफ से आपके लिए वीडियो थी, होप आपको सारी जानकारी समझ में आई होगी, पसंद आई होगी। मिलते हैं कल सुबह साढ़े दस बजे, जहां बाजार ओपन होने वाला है Saturday को। हिस्ट्री क्रिएट हो रही है कल और आप और हम उसका पार्ट है। Thank you so much for watching this video, have a great day guys.